असलाम अलैकूम केपी उमन डेवलोप्मेंट की जानिप से डौक्टर ओमी बाबा स्कूल नमबर 105 जमातो उर्दू सबक नमबर 10 है ये जाड़ा जो ये नजम है जाड़ा याने की सर्दी का मौसम है ना बच्चो अब मुझे आप ये बताईए कि सर्दी का मौसम में हम कैसे कबड़े पहनते हैं ठीक है और सर्दी के मौसम में कौन से फ़ल आते हैं आप मुझे वाइस मैसेज कर सकते हो ठीक है बच्चो कि यह जो मैं साबाल पूछ रही हैं आपको उसकी जवाब आप वाइस मैसेज या ऐसे ही मैसेज से जवाब भेज सकते हो दीगे चलो जाड़ा जाड़ा यानि कि सर्दी सर्दी का मौसम जाड़ा दूम मचाता आया कपड़े गरम पहनाते लाया यानि कि बच्चो जब हम यह जो जाड़े का मौसम शुरू होता है तो हम कैसे कपड़े पहनते हैं बच्चो तो जाड़ा यानि कि जो सर्दी का मौसम तो उसमें हमें घरम कपड़े पहनने चाहिए अब घरम कपड़ों में कौन-कौन से कपड़े होते हैं बच्चो स्वैटर और मौज़े, मौफलर, फिर सरबरम टोपी पैनते हैं न गरम और हाथ में ब्यर्य मौज़े पैनते हैं ठीक है तो कपड़े गरम पेहनतें लाया केसी हवा है फररर फरर कापने हैं सब फररर फरर बच्चो ठंडी में यानि जाड़े के मौसम में हवा ठंडी चलती है और उसमें सारे लोग क्या कापने लगते हैं और मुझे धुआ भी निकलता है, है ना बच्चो चुप जाता है सूरज जल्दी लगती है इसको भी सर्दी बच्चो आब जाड़े के मौसम में सूरज लेट निकलता है यानि कि देर से निकलता है और जल्दी वह डूप जाता है तो सूरज को भी ठंडी लगती है बच्चो जब सुबह होती है जाड़े के मौसम की तो काफी ठंड होती है तो ये हम ऐसी आवाजे जैसे स्कूल जाते हैं सुबह में स्वेटर पैन कर यूनिफॉर्म पैन कर तो हमारे मूँ से धुआ निकलता है और हाथ पैर कामता है इतने गरम कपड़े पैनते हुए भी बच्चो तो हम कुष्ण को जैसे आवाजे निकल दे हाँ ही ही हू सी ही तो ठंड से हम ऐसे कापने लग दे हाई रे सर्दी हाई रे सर्दी चलो बच्चो मैंने आपको ये नाजम समझा दिये अब हम इसके सवालात के ज़ुआए